Welcome to Sasha talks. आज हम बात करने वाले हैं थिएटर में रिलीज हुई मराठी फिल्म के बारे में जिसका नाम है Godavari, और ये फिल्म डायरेक्ट की है निखिल महाजन ने। निखिल महाजन ने इसके पहले पुणे 52 और बाजी जैसी फिल्में डायरेक्ट की है। ये कहानी नासिक में godavari nadi के नजदीक रहने वाले देशमुख फैमिली की है। अब ये फैमिली का सोर्स ऑफ इनकम है इनकी प्रॉपर्टीज, जिसका रेंट हर महीना आता रहता है, और ये रेंट कलेक्शन करने का काम करते हैं निशी, जिनका किरदार निभाया है जितेंद्र जोशी ने। निशी के ग्रैंडफादर नारू शंकर डिमेंशिया के शिकार है और अपनी लाइफ के आखिरी पल में जी रहे हैं। अब ये काम निशी दिल से तो नहीं कर रहा है, लेकिन जैसे तैसे वो अपने दिन काट रहा है। एक अलग सा गुस्सा, एक अलग सी चीड़ है निशी के दिल में, जो उनके नेचर में से झलकती रहती है। जिन लोगों से वो डेली लाइफ में मिलते हैं उनसे अक्सर उनकी बातचीत बहुत ही हीटिंग रहती है। एक दिन ऐसा कुछ होता है जिससे निशी का अपने आसपास की चीजों को देखने का जो नजरिया है वो बदल जाता है, और वही आपको इस फिल्म में देखने मिलेगा। फिल्म की राइटिंग बहुत ही शार्प एंड स्ट्रॉन्ग है। प्राजक्त देशमुख और निखिल महाजन ने ये स्टोरी बहुत ही मल्टी लेयर्ड लिखी है। कैरेक्टर्स के जो भी कन्वर्सेशन है उसके डायलॉग बेहतरीन है। स्पेशली निशी और निशी के डैड के बीच का सीन, निशी और निशी के दादाजी के बीच का सीन, ये सारे सीन बहुत डीप है। फिल्म में हर एक कैरेक्टर ने बहुत ही उम्दा परफॉर्मेंस दिया है। Vikram Gokhale, Sanjay Mone, Neena Kulkarni, Gauri Nalawade, Priyadarshan Jadhav and finally Jitendra Joshi as Nishi. क्या कमाल के एक्टर है यार वो, ऐसा घुसे है ना इस कैरेक्टर में। फिल्म के फर्स्ट हाफ में वो कैरेक्टर का गुस्सा, वो एजी डायलॉग डिलीवरी, हर एक सीन में जितेंद्र जोशी आपका दिल जीत लेते हैं। फिल्म के गाने लिखे हैं जितेंद्र जोशी ने और म्यूजिक दिया है एवी प्रफुल्ल चंद्र ने। खड़खड़ गोदा इसमें पर्सनल फेवरेट। गाने इस फिल्म में जिस टाइम पे आते हैं ना, उस सीन को वो एक अलग लेवल पे लेके जाते हैं, thanks to AV Praful Chandra. Film का साउंड डिजाइनिंग बहुत स्ट्रांग है। godavari nadi का एक आवाज है, एक कामनेस है, उसे बहुत अच्छे से कैप्चर किया गया है और फिल्म में बहुत ही पिवटल रोल प्ले करता है ये आवाज। फिल्म की सिनेमाटोग्राफी बहुत पॉलिश्ड है। फिल्म का ओपनिंग सीन और फिल्म का एंड सीन निशी के कैरेक्टर का एक बेहतरीन आर्क हमें एक्सप्लेन करता है और इन सब में फिल्म की सिनेमाटोग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। फिल्म में Godavari और नासिक सिटी को एक अलग नजरिए से दिखाया गया है। जिस तरीके के कलर पैलेट फिल्म में यूज किए गए हैं उसकी वजह से ये पूरी मूवी बहुत ही रियलिस्टिक फील होती है। निखिल महाजन का डायरेक्शन बहुत ही टाइट एंड बहुत शार्प है। जिस तरीके से उन्होंने godavari nadi को एक मेटाफर की तरह यूज किया है फिल्म में कैरेक्टर की सिचुएशन दिखाने के लिए, वो काबिले तारीफ है। Along with every actor Godavari nadi इस फिल्म का एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। फिल्म में जितेंद्र जोशी के कैरेक्टर का नाम निशी है। ये एक तरीके का होमेज है मराठी के डायरेक्टर निशिकांत कामत के लिए। सो ओवरऑल सम अप करने जाएंगे तो 2022 में जितनी भी मराठी फिल्में आई है, ये अभी तक की उसमें की सबसे बेस्ट फिल्म है। ये फिल्म वेल रिटर्न और वेल एग्जीक्यूटेड है। अगर आप ट्रू सिनेमा लवर हो तो इस फिल्म को मिस मत करना। ये फिल्म थिएटर में जाके देखना, ये फिल्म आपको एक अलग एक्सपीरियंस देगी। सो ये था मेरा ओपिनियन इस फिल्म के बारे में। ये video अगर आपको पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं अगले video में।